सब्सक्राइब कीज़े मेरे चनल को और प्रस की देब बैल बोटन को ताकि आप में यह आने बली वीडियो देख सकें हेलो फ्रेंड्स मैं अभी जीत आज की वीडियो में मैं आपको अडेनियम प्रांट को कटिंग से ग्रो करने का बहुत ही आसान और सिंपल प्रोसेस बताने वाला हूँ और साथी साथ कटिंग के घ्रो होने के बाद इनको किस तरह की मिठी में इनको report करना है उसका भी बताओंगा क्योंकि अर्डेनियम के लिए थोड़ा अलग तरीके की हमें मिट्टी बनाना होता है क्योंकि इनके जो प्लांट होते हैं बिल्कुल भी स्वैल में पानी नहीं पसंद करते हैं तो यह देख सकते हैं मैंने आपको लाश वीडियो में इस तरह से कुछ कटिंग को ग्रो करके दिखाया था उसमें रूटिंग बहुत ही अच्छी हुई थी और आप बिना रूटिंग हॉर्मोन यूज किये बहुत ही आसानी से बहुत ही अच्छी रूट पा सकते हैं और बहुत ही अच्छी कटिंग से प्लांट उगा सकते हैं तो चलिए इनकी कटिंग को ग्रो करने का अपडेट के संग फुल प्रोसेस बताते हैं तो ये देख सकते हैं अडेनियम की कटिंग को ग्रो करने के लिए मैंने इस तरह की कटिंग ले लिए आप किसी भी साइस की कटिंग ले सकते हैं इसकी कटिंग जो मैथड बता रहा हूं वो उसमें आप किसी भी साइस की कटिंग को आसानी से ग्रो कर सकते हैं अब हम cutting के निचले से को किसी साफ चाकू या blade से बिलकुल बराबर से काट लेंगे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको इसके निचले भाग को काटना है बिलकुल बराबर से अडेनियम प्रांट की जो cutting हम ले रहे हैं वो सडे ना उसके लिए हम एक फंगी साइट का घोल तयार करेंगे और इसमें इसके निचले भाग को अच्छे से डिप करेंगे ताकि इन में किसी भी तरह की infection ना लगे और अगर आपके पास फंगी साइट नहीं है तो आप इसकी जगा पे healthy powder या दालचीनी powder का यूज कर सकते हैं और उसके घोल बना के इसी तरह से आपको dip कर लेना है आपको घर में आसानी से healthy powder या दालचीनी powder मिल जाती है क्योंकि वो मसालों में यूज होता है आप cutting के निचले भाग पे लगबग 2-3 इन तक अच्छे से fungicide को लगा दीजिए अब आपको एक disposal class लेना है और उसमें नीचे की और आपको धेर सारे hole बनाने जैसा कि मैंने बनाया हुआ है ताकि उसमें से waste water निकल जाए और अब हम इस cutting को disposal के बीचो बीच रखके इसके चारोर sand को भर देंगे मैं ये जो sand यानि बालू का यूज कर रहा हूँ वो मोटी वाली sand है जिसको मौरंग के नाम से भी जाना जाता है इसमें अडेनियम की cutting के ग्रो होने का बहुत ही अच्छा result मिलता है हमने cutting को sand में लगा दिया है और अब हम इसमें अच्छे से पानी दे देंगे पहली बार हमें जादा से जादा water देना होता है इतना water देना होता है कि इसके bottom से पानी अच्छे से निकलने लगे पानी देने के बाद अब हम इस cutting को direct sunlight वाली जगा पे ही रखेंगे और आपको ध्यान रखना है कि आप इनमे regular watering करिए regular watering करने का ध्यान रखिएगा कि अगर इनके pot में बहुत जादा नमी अगर है तब आप इनमें पानी गैप करके दे सकते हैं और अगर नमी नहीं दिख रही है तो आप इनमें हलका सा sprayers की सायता से थोड़ा सा पानी दे सकत कटिंग ग्रो करते वक्त एक बात और आपको ध्यान रखना है अगर आप कटिंग से ग्रो की हुए plant पे जल्दी flower पाना चाहते हैं तो आप कटिंग उसी plant से लीजिए जिस पे flowering हो रही हो और ऐसी branch लीजिए जो की mature हो अडेनियम की कटिंग को लगाए आज पूरे 10 से 11 महीने हो चुके हैं लगबग एक साल के आसपास हो चुका है और आप देख सकते हैं इसकी growth बहुत अच्छी हो चुकी है तो इसको मैंने disposal में लगाया था और आप देख सकते हैं इनमें नीट्चे की और rooting बहुत अच्छी ह हो गई है और जहां जहां से होल था वहां से भी आप देख सकते हैं इसकी roots जो हैं बाहर की साइड आ गई है अगर आप ऊपर से देखें तो ऊपर से भी आपको इसमें बहुत सारी roots दिखाई देगी तो बहुत ही अच्छे से हमारी अडेनियम की cutting लग जाती है अगर आप इ नहीं से इसकी जो branch थी वो छोटी थी जब एक साल पहले और यहां से इसने कितनी जादा ग्रोध कर ली और साथ ही साथ हमको flower भी देने लगा यह plant तो इसलिए जब आप cutting से प्लांट को grow कर रहे हो तो ऐसी branch लीजिए जिसमें flowering हो रही हो mature branch हो तो वो आपको flowering देने इस pot को हटा लेते हैं तो हटाने के लिए आपको blade से हटाना होगा क्योंकि अगर हम खींच के हटाएंगे तो इसकी roots disturb हो सकती है तो यह देख सकते हैं सेंड में बहुत ही अच्छा result हमको अडेनियम plant का मिल जाता है हम बिना rooting hormone के ही इससे बहुत अच्छी roots पा सकते हैं तो वाश करने के बाद आप देख सकते हैं इनकी roots किती अच्छी grow हो चुकी है और यह एक साल में बहुत जादा अच्छे से grow हो चुक में लगे रहन दिया और लगे रहने के साथ साथ यह flowering भी करने लगा और बहुत ही अच्छा result मिला यह देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छी और healthy roots इसमें develop हो गई है अगर आप अडेनियम plant को cutting से grow करते हैं तो आपको इसमें codex नहीं मिल पाता है codex अडेनियम का तना होता है बहुत ही ज्यादा फूला हुआ गोल गुंबच जैसा पार्ट होता है नीचे का तो अगर आप अपने अडेनियम के plant पे codex भी देखना चाते हैं तो आप अडेनियम के plant को सीट से ही grow करिए सीट से grow करने पे आपको codex बहुत अच्छा मिलेगा लेकिन आपको cutting से grow करने प cutting को grow कर लिया अब हम इनको report करेंगे report करने के लिए इनके लिए अलग सी मिट्टी बनानी होती है तो उसमें हम पहले कुछ छोटे वाले बजरी वाले पत्थर लेंगे और अब हम लेंगे sand यानी बालू यह मोटी वाली बालू है जिसको मौरंग के नाम से जाना जाता है और और अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे यह सारी चीजे मिलाने के बाद लगबग एक चमच इसमें हम फंजी साइड एड करेंगे 4-5 इंच गंपले मैं मिट्टी तयार कर रहा हूं तो मैं एक चमच ही इसमें फंजी साइड ले रहा हूं और आप देख सकते हैं हमारा चिलके का यूज करूँगा इससे पानी आसानी से निकल जाएगा तो इनकी छेंद पे हम थोड़ा सा इसको लख देंगे ताकि जब हम इसमें स्वैल मेक्स डाले तो वो नीचे से एकदम से ना निकले जो हमने स्वैल मेक्स तैयार कि उसकी एक लेयर पॉट में डालने के पानी जादा से जादा देना होता है क्योंकि इसके तल तक हमें पानी को पहुंचा कि इसको नमी देना होता है तो हमने प्लांट को रिपॉर्ट कर दिया है और अच्छे से पानी भी दे दिया है अब हम इसको तुरंत ही पानी देने के बाद इसको डारेक सनलाइट वाली ज